नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से सिंपल ब्लाउज, सादा ब्लाउज कटिंग एंड स्टिचिंग। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम अपने अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा ये साड़ी का कपड़ा है इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे बॉर्डर दिया गया है तो इसको हम अलग रखेंगे और दोनों बाजू पे इसको बॉर्डर को लेंगे। और यहाँ पे तो देखिए लगा हुआ है कुछ कुंदन वगैरह, तो ये भी हमें निकालने पड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले अस्तर की कटिंग। अस्तर को हमें डबल करके रखना है, देखिए ये डबल है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम अपने ब्लाउज का नाप लेंगे। इसकी जो चेस्ट है वो बत्तीस है, यानी कि सोलह इंच है, और यहाँ पे जो लंबाई है वो तेरह इंच है। अब देखिए इसके शोल्डर काफ़ी कम है, साढ़े नौ इंच के हैं। तो सबसे पहले हमें अपनी चेस्ट का जो निशान है सोलह इंच वो लगाएंगे। पीछे का सोलह है तो आगे का भी सोलह है, और तीन इंच लेंगे हम यहाँ पे सिलाई के लिए कपड़ा अलग से। अब यहाँ पे हम कपड़े को छोटा बड़ा करेंगे इस तरीके से, क्योंकि पीछे की जो हमारी लंबाई है ब्लाउज की वो तेरह इंच है, तो यहाँ पे हम लेंगे चौदह इंच और इसको ऐसे करके ऐसे डबल करेंगे। डबल करने के बाद अब हम यहाँ पे पाँच इंच के लेंगे शोल्डर और साढ़े पाँच इंच के लेंगे आरोमल, और यहाँ से गोलाई। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे लेंगे दो इंच। गले की लंबाई अभी हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगा लेंगे और यहाँ से गोलाई। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग करेंगे और पीछे का निकाल लेंगे। अब देखिए आगे की साइड हम यहाँ पे आधा आधा इंच इस तरीके से निशान लगा के कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पे लगाएंगे निशान तीरे का। तीरे का निशान हम यहाँ पे तेरह इंच पे लगाएंगे। एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है और इसको ऐसे करके ऐसे। टक्स का निशान हम यहाँ पे लगाएंगे साढ़े नौ इंच पे। उसके बाद जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो आठ इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा, यानी कि सोलह इंच का है, सोलह इंच का आधा करेंगे तो आठ इंच आएगा। अब यहाँ पे हम प्लेट का निशान लगाएंगे चार इंच पे।
दो इंच की हमें रखनी है दूरी, ऐसे दो दो इंच की हमें चारों प्लेटों में दूरी रखनी है। यहाँ पे कैंची के कट लगा लेंगे। अब सबसे पहले हमें जो हमारा कपड़ा है आगे पीछे के पल्लर निकालनी है। इससे क्या है कि अगर हमारा कपड़ा कम होगा तो हम छोटी बाजू निकालेंगे, अगर कपड़ा काफ़ी है तो हम यहाँ पे बड़ी बाजू निकालेंगे। कपड़े को हमें ऐसे करके डबल करके रखना है और यहाँ पे पहले हमें बंद वाली साइड है, यहाँ पे हम पीछे का पल्लर रखेंगे। यहाँ पे रख लेंगे हम अपना आगे का पल्लर और यहाँ पे रख लेंगे हम अपना तीरा। तो देखिए यहाँ पे कितनी लंबाई रखनी है हमें अपने पीछे के गले की, दस इंच रखेंगे हम पीछे की लंबाई इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए ऐसे निशान बना लेंगे प्लेट का। अब देखिए यहाँ पे आगे का है और इसमें से निकाल लिया हमने तीरा। तो इसको देखिए हम ऐसे करके डबल करके भी लगा सकते हैं, कपड़ा काफ़ी है, ऐसे करके लगाएंगे। तो वो मैं आपको स्टिचिंग बताऊंगी किस तरीके से लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारा कपड़ा काफ़ी है। अब देखिए कितनी बाजू है, दस इंच की बाजू है इसकी लंबाई, तो हम यहाँ पे ग्यारह इंच ले लेंगे इस तरीके से। इसको तो हम निकालेंगे और फिर दोबारा से लगाएंगे आधा आधा करके, क्योंकि ये बॉर्डर छोटा है। देखिए यहाँ पे कितनी चौड़ाई, सोलह इंच की चौड़ाई चाहिए, ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखेंगे कपड़े की, फिर बाजू में झोल आती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से रखेंगे हम अपने कपड़े को। अब देखिए हमें निशान लगाना है यहाँ पे तीन इंच पे इस तरीके से, और ऊपर की साइड लेके जाना है। देखिए बाजू इस तरीके से कटेगी। आधा इंच हम यहाँ पे मोरी पे भी कटिंग करेंगे। अब देखिए इसमें ऐसे रखेंगे और यहाँ पे काफ़ी गुंजाइश मिल रही है हमें। तो इस तरीके से हमारी ये बाजू आ गई। अब अस्तर की कटिंग करना है हमें। अब देखिए इसको हमें ऐसे रखना है, इस तरीके से रख लेंगे।
अब यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो देखिए ये हमारी बाजू की कटिंग भी हो गई और ये हो गया हमारा पीछे का पल्ला और यहाँ पे हमारा तीरा है। अब हमें गले की पट्टी की कटिंग करनी है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास ये कपड़े बचे हुए हैं, तो इसी में से हम गले की पट्टी निकालेंगे। पट्टी हम अस्तर की लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कपड़ा हमारा तिरछा है, तो इसको हमें ऐसे तिरछा करना है। कोई भी कपड़ा हो उसको आप तिरछा कर लें। अब हम एक एक इंच की पट्टी निकालेंगे चौड़ाई में। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें अपनी पट्टियां निकालनी है, तो ऐसे जोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि जब हम गले में लगाएंगे ना ये पट्टी को, तो हमें यहाँ पे ऐसे सारी पट्टियां जोड़नी है ऐसे करके। तो अब चलिए अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग सिखाती हूँ।
अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम अस्तर को ऐसे रख के पूरे पर सिलाई लगा लेंगे अच्छे से। अब देखिए हमने पूरे पे सिलाई लगा ली है। अब अस्तर के बराबर हमें कटिंग करना है। अब देखिए हमें यहाँ पे प्लेट डालनी है, तो यहाँ पे हमें आधा इंच लेना है, इस तरीके से आधा इंच लेना है। यहाँ पे कम करते हुए हमें उतारना है। और जो ये नीचे की प्लेट है यहाँ पे हमें एक इंच लेना है, यहाँ पे हम एक इंच लेंगे और इसको भी हमें कम करते हुए उतारना है। और यहाँ पे जो बगली की प्लेट है यहाँ पे भी हम आधा इंच लेंगे और कम करते हुए उतारेंगे। आरोमल वाली जो प्लेट है वहाँ पे भी हमें आधा इंच लेना है, यानी कि तीन प्लेट हैं वो हमें आधा आधा इंच की सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पे देखिए हमारी चारों प्लेटें बड़े अच्छे से डल गई हैं और इसी तरीके से हम अपने दूसरे पार्ट में प्लेटें डालेंगे। तो इस तरीके से हमें उल्टा करके रखना है और ये दूसरा पार्ट है उसको हमें ऐसे रखना है। अब देखिए यहाँ पे हमारे दोनों साइड प्लेटें डल गई हैं। अब हमें इसमें तीरा लगाना है। अब देखिए तीरे को हमें इस तरीके से रखना है। अब यहाँ पे देखिए हमने इसको डबल कर लिया इस तरीके से। अब जैसा हमारा तीरे का शेप है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है।
अब यहाँ पे देखिए हम इस तरीके से रखेंगे, अपने दोनों तीरों को इस तरीके से रखना है और यहाँ पे जो भी हमारा शेप है उसी के बराबर हमें काटना है। अब तीरे के ऊपर हम अपना ऊपर वाला जो पार्ट है उसको रखेंगे। अब देखिए प्लेट को हम इस तरीके से अंदर की साइड रखेंगे। जो भी ज़्यादा कपड़ा है तीरे का उस पर हम कटिंग कर लेंगे, उसको काट लेंगे। अब हमें इसको ऐसे बराबर देखना है और हुक और कांच वाली पट्टी लगानी है। तो देखिए यहाँ पे हमारा एक डबल कपड़ा है, जो गले का कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है, उसी को हम डबल करके इसको ऊपर रखेंगे, जो हमारी काज वाली पट्टी है, यानी कि इसकी जो चौड़ाई है डबल करके डेढ़ इंच है। तो ये पूरा जो चौड़ाई में तीन इंच का कपड़ा है, इसको हमें ऐसे रखना है। अब हमने डेढ़ इंच की पट्टी ली है अस्तर की, इसको अंदर की साइड दबा देंगे।
अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे करके देखेंगे तीरा हमारा बराबर मिलना चाहिए इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए बराबर है तीरा और ये पट्टी भी बराबर है। अब हम अपने ब्लाउज से नापेंगे। अब जैसे हमारी हुक वाली पट्टी है तो इससे हमें ऐसे करके नापना है कि हमारा गला और लंबाई बराबर होनी चाहिए। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारा ये गला आ रहा है, यहाँ तक गला आ रहा है हमारा, और इसकी जो लंबाई है वो भी ज़्यादा है इस तरीके से। तो पहले हमें यहाँ पे थोड़ा सा कट करना है। जब भी हम ब्लाउज का गला नापेंगे तो अगर हमें लगेगी लंबाई ज़्यादा तो इस तरीके से हम कट कर लेंगे। यहाँ पे भी हमें ऐसे थोड़ा सा कट करना है क्योंकि हम लंबाई में अच्छे से कटिंग करते हैं। अगर फिर भी हमें छोटा या थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो उसको हम इसी तरीके से सही करेंगे। तो देखिए आगे का पल्लर हमारा बराबर होगा तो पीछे का अपने आप बराबर आ जाएगा इस तरीके से। तो हम आगे का छोटा या बड़ा रखेंगे तो फिर पीछे का उसी के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखें कि किस तरीके से जो टेलर लोग होते हैं वो फिटिंग करते समय इन बातों का ध्यान रखते हैं कि यह पट्टी बराबर होनी चाहिए, गला आगे का बराबर होना चाहिए। देखिए बराबर आ रहा है। अब हम इसमें पीछे का पल्लर जोड़ेंगे। पीछे की साइड हमें कुछ नहीं है, बस हमें अस्तर और कपड़े के ऊपर सिलाई लगानी है। अच्छे से हमने ये सिलाई लगा ली है पूरे पे। अब हमारा जो प्लेट का निशान है वो प्लेट डालनी है। देखिए इस तरीके से। अगर आप इस तरीके से कपड़े को दबाते रहेंगे तो आपका धागा बिल्कुल भी नहीं निकलेगा सुई में से। तो यहाँ पे देखिए हमने प्लेटें डाल ली है। अब इससे पहले हम इसमें आगे का पल्लर जोड़ें, उससे पहले हमें अपना ये पीछे का जो पल्लर है वो देखना है। देखिए इस तरीके से ऐसे रख के देखना है। तो देखिए लंबाई बराबर आ रही है तो हम इसमें जोड़ देंगे। यहाँ पे हम इस तरीके से इसको रख के जोड़ेंगे, ऐसे रखना है और जोड़ना है।
अब देखिए जोड़ने के बाद शोल्डर को अब हमें यहाँ पे लगानी है अपनी फिटिंग की सिलाई। तो जो भी हमारा ये निशान लगा हुआ है जो हमने आपको कटिंग में बताया था उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से हमने दोनों साइड सिलाई लगा ली है। अब हम इसकी जो कमर है वो नापेंगे। यहाँ से हमें कमर का नाप लेना है इस तरीके से। तो देखिए बराबर है, ठीक है, कमर बराबर है। अब हमें चेस्ट का नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो आगे का पल्लर है हुक वाला, उसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से और ऐसे हमें देखना है। देखिए इस तरीके से खींच के, तो ये चेस्ट भी बराबर आ रही है। अगर यहाँ पे आपको लगेगा कि बड़ी है तो फिर आपको सिलाई लगानी है। सबसे पहले आपको सिलाई लगानी है, उसके बाद बाजू लगानी है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, पहले आपको अपनी फिटिंग की सिलाई लगानी है, उसके बाद बाजू लगानी है। अब जैसे हमारी गले की पट्टी, तो गले की पट्टी आप अस्तर की लगा सकते हैं या फिर पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो अगर आप पे गले की पाइपिंग नहीं आती है और अस्तर वाली जो पट्टी है वो नहीं आती है तो आप प्लीज़ चैनल में देख लें, फिर वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी अगर मैं आपको गले की पट्टी और फिर बाजू लगा के बताऊँगी, क्योंकि मेन चीज़ है वो फिटिंग है। तो यहाँ पे हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली, अब हम बड़े आराम से बाजू लगा लेंगे। अगर आप पे नहीं आती बाजू लगाने का तरीका किस तरीके से लगाई जाती है तो आप चैनल में देख लें। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। कुछ सीखना है पूछना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।